फ्रेंड्स, अगर आप profit के इंक्रीज करने के सेगमेंट को अच्छे से समझना चाहते हैं तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, एक बार इसका पार्ट वन ज़रूर देखिए। उस video में हमने एक्सप्लेन किया है कि किस तरह से कॉस्ट को रिड्यूस करके, प्रोडक्शन को इंक्रीज करके आप अपने profit को बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट, कैशबैक ऑप्शन। आज बहुत सारे लोग अपने कंज्यूमर को अट्रैक्ट करने के लिए कैशबैक ऑप्शन करते हैं और ये cashback option 5%, 10%, 20%, 25%, 30%, up to 100% तक भी होता है। कई लोगों के मन में एक सवाल आता है कि सर ये कंपनीज 100% कैशबैक की ऑप्शन कैसे निकालती हैं? तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। 100% कैशबैक के ऑप्शन में पहली बात, वो कई बार ऐसी टर्म्स एंड कंडीशन रखती हैं कि वो व्यक्ति अपने 100% कैशबैक को हर बार केवल 10% ही इस्तेमाल कर पाएगा। फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक 1 लाख रुपए की वॉच खरीदी और 1 लाख रुपए में मुझे 1 लाख रुपए ही कैशबैक ऑप्शन मिला, लेकिन हर बार जब मैं कोई परचेजिंग करने जाऊंगा तो उस 100% वैल्यू में से केवल 10% वैल्यू मुझे यूटिलाइज करने को मिलेगी। इसका मतलब कैशबैक ऑप्शन एक तरह से हर बार 10% कमीशन देना होता है या 10% डिस्काउंट देना होता है। और साथ ही साथ जो कैशबैक आपके पास आता भी है वो आपके वॉलेट में रहता है, आपके ई वॉलेट में रहता है, मतलब आप उसका इस्तेमाल केवल रीपर्चेजिंग पर कर सकते हैं। इसका मतलब आपने अपने कंज्यूमर को दोबारा चीज खरीदने के लिए तैयार कर लिया। And the second, zero delivery charges. आज बहुत सारी कंपनी Zero Delivery Charges के मेथड का भी इस्तेमाल कर रही हैं। बहुत सारे कंज्यूमर टाइम की प्रॉब्लम की वजह से, कई बार ट्रैफिक की प्रॉब्लम की वजह से आपके शॉप पर नहीं आ पाते, आपके आउटलेट पर नहीं आ पाते, आपकी फैक्ट्री तक नहीं आ पाते, और अगर आप उनको Zero Delivery Charges पर मटेरियल डिलीवर करते हैं तो आप बहुत अच्छा profit जनरेट कर सकते हैं और साथ ही साथ आपकी सेल भी इंक्रीज होगी। आज बहुत सारी कंपनीज साइकोलॉजिकल discount ऑप्शन का इस्तेमाल कर रही हैं। वो कंज्यूमर को डायरेक्ट discount नहीं देती, लेकिन बाय करने पर उनको discount redeem कर देती हैं। जैसे बाय वन गेट टू, ऐसा लगता है मैं एक चीज खरीदूंगा तो दो और साथ में मिलेंगी, नहीं, बाय वन गेट टू, एक खरीदोगे तो टोटल दो मिलेंगी, इसका मतलब 50% discount. Buy one get four, इसका मतलब 33% discount, ना कि 100% discount. Redeem points, आज बहुत सारी कंपनीज redeem points के फॉर्मूलाज का इस्तेमाल कर रही हैं। वो बहुत सारे बैंक्स के साथ टाई अप करते हैं कि आपके जितने पॉइंट्स इकट्ठे हो जाएं उनको हम रिडीम कर देंगे। रेस्टोरेंट्स में भी redeem पॉइंट चलते हैं, like H D F C credit card, I C I C I credit card, A T M card, Paytm card, वो सारे कार्ड जो आपको अलग-अलग redeem पॉइंट देते हैं और उनका यूटिलाइजेशन आप अपनी परचेजिंग में कर सकते हैं। तो आप ऐसे बैंक्स के साथ, ऐसी कंपनी के साथ टाई अप कर सकते हैं जो आपको redeem पॉइंट दे दें, और redeem पॉइंट की वजह से कंज्यूमर आपकी शॉप पर आते हैं और आपकी सेल को इंक्रीज होने में बहुत सहायता मिलती है। और लोग redeem पॉइंट को इकट्ठा करने के लिए बार-बार परचेज करते हैं, जिससे उनके redeem पॉइंट जल्दी से जल्दी इकट्ठे हों ताकि वो उनका यूटिलाइजेशन आपसे बाइंग में बेनिफिट के रूप में कर सकें। रेफरल अमाउंट, ये एक तरह का कमीशन है।
कि अगर आपने मेरे प्रोडक्ट खरीदा और आप उससे सेटिस्फाई हैं तो किसी दूसरे पर्सन को रेफर करें। अगर आप रेफर करेंगे तो आपको रेफरल का पॉइंट देंगे या रेफरल का अमाउंट देंगे। जैसे आपने देखा होगा मेक माई ट्रिप ने एक ऑप्शन निकाला कि अगर आप मेक माई ट्रिप के सर्विस से सेटिस्फाई हैं तो अपने फ्रेंड को रेफर करें। पर रेफरेंस पर अगर वो उस ऐप को डाउनलोड करता है या उस सर्विसेज को यूटिलाइज करता है तो फिफ्टी रुपये पर रेफरल पॉइंट मिलेगा। आज लोग रेफरल पॉइंट इकट्ठा करने के लिए भी आपकी सेल करने में बहुत मदद करते हैं। और उसी तरह से जब एक कंज्यूमर अपने फ्रेंड को, अपने रिलेटिव को, अपने फैमिली मेंबर को आपके प्रोडक्ट या सर्विसेज को रेफर करता है तो उसकी क्रेडिबिलिटी आपके साथ जुड़ जाती है, जिसकी वजह से आपके नंबर ऑफ कंज्यूमर और सेल दोनों बढ़ना शुरू हो जाती है। अगला मेथड है discount कूपन एंड Vouchers. आज बहुत सारी कंपनी अपनी सेल को बढ़ाने के लिए discount कूपन देती हैं या discount वाउचर देती हैं। जैसे आप रेस्टोरेंट में जाओ टेन परसेंट का वाउचर ले जाओ, आप पिज़्ज़ा हट में जाओ टेन परसेंट का वाउचर ले जाओ, तो वो Vouchers आपको सपोर्ट करते हैं। मतलब आप ऐसी कंपनी से टाई अप करते हैं जो आपके नाम पर उनको वाउचर इशू करते हैं। मतलब एक इनडायरेक्ट वे में आप बहुत सारी Sale जनरेट करने के लिए बहुत सारा प्रयास करते हैं और आपके नंबर ऑफ कंज्यूमर रेगुलर बढ़ते जाते हैं। कॉम्बो पैक, आज बहुत सारी कंपनीज ऐसे प्रोडक्ट को डिजाइन करती हैं, ऐसे उसके साथ में कोई ना कोई चीज़ एड ऑन करती हैं जिससे वो डिस्काउंटेड प्राइस पर उनको ऑफर कर देती हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप गाड़ी खरीदने जाते हैं, आपने गाड़ी खरीदी, अगर आप उसी समय पर एक्सेसरी खरीदते हैं तो आपको फिफ्टी परसेंट discount मिलता है। तो कॉम्बो पैक होने की वजह से आपके बहुत सारे प्रोडक्ट की सेल इंक्रीज होती है। फ्लैश सेलिंग, आज बहुत सारी कंपनी फ्लैश सेलिंग का इस्तेमाल भी कर रही हैं। मतलब एक पर्टिकुलर टाइम में, एक पर्टिकुलर डेट में थोड़े से समय के लिए वो प्रोडक्ट market में अवेलेबल होगा जिस पर हैवी discount होगा। इसकी वजह से बहुत सारे कंज्यूमर साइट को हिट करते हैं और प्रोडक्ट को बाय कर लेते हैं। मतलब कम एडवर्टीजमेंट के बजट में वो अपने ज़्यादा प्रोडक्ट को सेल कर पाते हैं। इसीलिए अगर आप कोई प्रोडक्शन कंपनी है या कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो किसी भी ई कॉमर्स कंपनी के साथ टाई अप करके आप फ्लैश सेलिंग के फार्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं या अपनी खुद की ई कॉमर्स वेबसाइट डेवलप करके ऑनलाइन कंज्यूमर के साथ भी बिजनेस कर सकते हैं। क्योंकि आप तक आप ऑफलाइन बिजनेस करते आए हैं, आपको वही ग्राहक मिलते हैं जो ऑफलाइन स्टोर पर आके चीज़ खरीदते हैं। अगर आप ऑनलाइन ई कॉमर्स इंडस्ट्री में जाते हैं तो एक बहुत बड़ी market को भी आप कैप्चर कर पाते हैं, जिससे आप अपनी सेल को ग्रो करते हैं, अपने नंबर ऑफ बायर्स को ग्रो करते हैं। ऑफलाइन की जगह ऑनलाइन भी सेल करने से आप दोनों सेगमेंट को कवर कर पाते हैं। फेस्टिव सेलिंग, आज बहुत सारी कंपनी फेस्टिव सेलिंग के फार्मूले का इस्तेमाल करती हैं। वो अलग-अलग फेस्टिवल पर अलग-अलग प्रोडक्ट के लिए अलग-अलग कॉम्बो डिजाइन करते हैं, discount स्ट्रक्चर डिजाइन करते हैं, फेस्टिवल ऑफर्स डिजाइन करते हैं। जैसे माई आभूषण डॉट कॉम एक ऑनलाइन ज्वेलरी स्टोर है, अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग फेस्टिवल पर वो अलग-अलग ऑफर्स निकालते हैं ताकि कंज्यूमर एक जस्टिफाइड प्राइस पर किसी भी प्रोडक्ट को खरीद सके। जैसे Diwali offer, Akshaya Tritiya offer, Rakshabandhan offer, Karva Chauth offer और ऐसे बहुत सारे फेस्टिवल्स जहां पर कोई भी व्यक्ति फेस्टिव के नाम पर अपनी सेल को इंक्रीज कर सके, इस फार्मूले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही साथ लकी कूपन के फार्मूले को भी इस्तेमाल करते हैं। आज बहुत सारे कंज्यूमर अपना लक आजमाने के लिए भी ज़रूरत ना पड़ने पर भी प्रोडक्ट खरीद लेता है। उसको लगता है कि जितना प्राइस मैंने इस प्रोडक्ट का दिया है, अगर मेरा लक काम कर गया, अगर मेरे लक ने साथ दिया तो मैं बहुत बड़ा प्राइस जीत सकता हूं। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए बहुत सारे कंज्यूमर ज़रूरत ना होने पर भी चीज़ को खरीद लेते हैं। इसका मतलब यदि आप इन सभी पॉइंट्स का इस्तेमाल करते हैं, इन सभी फार्मूले को अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करते हैं, तो आप आसानी से अपनी सेल को बढ़ा सकते हैं, अपने नंबर ऑफ बायर्स को बढ़ा सकते हैं, अपने नंबर ऑफ कंज्यूमर को बढ़ा सकते हैं, अपने नंबर ऑफ क्लाइंट्स को बढ़ा सकते हैं और उसके साथ साथ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को कम कर सकते हैं, जिससे आपका profit बहुत आसानी से बढ़ सकता है। तो फ्रेंड्स, बहुत कम टाइम में मैंने बहुत सारी चीज़ें बताने की कोशिश की है। अगर आपकी कुछ चीज़ें मिस हो गई तो इस video को दोबारा देखें, एक बार, दो बार, तीन बार, जब तक देखें जब तक सारे पॉइंट अपनी डायरी में नोट ना कर लें। और साथ ही साथ अपने उन फ्रेंड्स के साथ इस video को ज़रूर शेयर करें जो हमेशा रोते रहते हैं, यार सेल नहीं बढ़ रही है, यार कंज्यूमर नहीं आ रहा है, यार बिजनेस नहीं चल रहा है, कुछ बता मैं क्या करूं। इस video को उनके साथ ज़रूर शेयर करें। उम्मीद करता हूं कि आप अपने बिजनेस में इन पॉइंट्स को इंप्लीमेंट करेंगे और इंप्लीमेंट करने में क्या-क्या प्रॉब्लम आ रही है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ, उसका सॉल्यूशन मैं आपको अगली video में दूंगा। और साथ ही साथ अपने बिजनेस को निरंतर बढ़ाने के लिए प्रयास करें, अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव्स के साथ इस video को जरूर शेयर करें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।